प्रिय बापू और बापू के प्रिय हम सब मैं वहाँ से यहां तक आ रहा था तो बोलना चाहता था कि यह इस नाचीज को थोड़ी सी जगा चाहिए क्योंकि इतना हलका फुलका सा मेरा और सब लोगों का शरीर है कि वैसे हम जगा तो रोकते नहीं हैं हवा रोकते हैं सिर्फ दो तिन बातें जैसे आप उन्हें अचानक बताया हैं तो मन में जो है वो बताऊं आज सुबे को हमने देखा कि एक घंटे में व्यासपिट का मूड कैसे कैसे बदलता रहा मैं समझता हूँ आप सबने भी नोटिस किया होगा दस बजे तो ऐसा लगता था कि जितने आशू अंदर है वो आज बार उमट जाएंगे लेकिन आदे घंटे के बाद हमको मालूम पड़ा कि वो आशू संगीत की तर्ज में बदल गए हैं और पूरा पंडाल साथ में गाने लगा था शायद ऐसी बारी बहुत कम आती है और जब आती है तब हम है वो हमारे जीवन का एक सदबाग्य है ऐसा मेरा अनुबव बोलता है I think you also agree to the same point मैं एक दूसरी बात बताओं बापू दो दिन से मैं ये एक्सपिरियंस कर रहा हूं कि जो कुछ फिल हम कर रहे हैं वो दूसरे दिन आप बोल रहे हैं अप्रपू जब जब अज़ जब आपके लगवावन कर दो में लुटता है प्रफिल्मारश कर बापू कर दूसरी बापू कि बापू कि ये वे बापू जब ऑपू कर दूसरीं in the past gathas that if you surrender to your buddha purush with totality he will be with you at every time वो आपके साथ रहेंगे मैं एक बात आधार के साथ बताऊं क्योंकि अभी लोग बापू के पास से भी आधार मांग रहे हैं ये जमाना ही आधार कार्ड का चला है वैसे विर्पूर में तो बापू ने कहा था कि राम कथा खुद ही आपका आधार कार्ड है लेकिन का रेफरेंस करके भुरीबाई और एक और संत के बारे में और आपने कहा कि वो इतना कहा कि एक प्रगड है और दूसरा प्रगड नहीं है लेकिन वो भी वो ही स्तर्प हैं तो उसी दिन मैं अभी जो पढ़ रहा था उसमें विनोबा जी ने अपने पीता जी के बारे में य विनोबा जी के जो पिताजी थे आपको मालूम होगा विनायक भावे विनोबा जी महाराष्ट के थे ऐसा कहना अच्छा नहीं लगता क्योंकि वो महाराष्ट के थे नहीं पूरे जगत के थे जिसका रेफरेंस आज बापु ने जगत करके बोला था मंगला चरण के वो आचर कार थे टीचर थे गणितगन थे व्यास थे सब कुछ कर रहे थे तो उनका जब दिहावसान हुआ तो विनोबा जी ने शद्धान जली में लिखा कि बाबा कोई विख्यात आदमी नहीं थे लेकिन बहुत महान से महान अप्रसिद्ध पुरुष हो गये हैं उसमें से एक पुरुष वो थे वाट येस्टरडे बापु रिफ़र्ड कि कई लोग ऐसे होते हैं कि जो अप्रगट है लेकिन वो भी महान थे पुरुष में आज एक ही क्राइस है तो वो क्राइसिस वो है कि हम हमारे बच्चे को पूरा समय नहीं दे पा रहे हैं मेरे को याद है मैंने लंडन में भी बापु को मानस विस्मई के लिए एक चिठी बेजी थी वो अभी भी बाकी है वी आर ओल वेटिंग फॉर देट कथा ये विस्मई ये है जो बच्चे के पास अकबंध है लेकिन वो विस्मई हम जल्दी से लुटा दे रहे हैं I already referred at that time कि रामचरित मानस में इतने सारे विस्मई पड़े हैं कि एक के बाद एक खोला जाए तो ये जन्रेशन को चमतकार लगेगा they are not able to believe कि ऐसा कुछ होता है वह हुआ होगा तो जो बच्चों को परवरिष्ट की बात है खास करके माताओं के बारे में वो बापू अच्छी तरह से कह रहे हैं उसमें में दो छोटे प्रसंग आपके सामने विनोबा जी के जीवन से रखना चाहूंगा यह बहुत फेवरिट प्रसंग है उनका बहुत अच्छा सा परिवार था चार भाइबेन थे और माता जी पूरी दर्म परायन थी लेकिन विनोबा जी का पूरा जो घड़तर जम जिसको बोलते हैं पूरा परवरिष्ष जो किया वो माता जी ने किया और उनकी म ने ऐसे उनको बड़ा किया कि बाद में बड़े होने के बाद जो कदम विनोबा जी ने उठाए वो बच्पंड में उनकी माता के द्वारा किया गया था विनोबा जी ने बड़ान यात्रा की थी 72,000 किलो मीटर वो पैदल चले थे बहुंतेर हजार गुजराती माजे ने बहुंतेर हजार किलो मीटर जाते चालया तेर वर्ष सुधी चालया continuous 13 years चलते रहे और 42 लेक एकर जमीन उसको भुमी में दान में मिली थे 42 एकर लेक एंड जमीन दान में उसको बोलते थे भू दान भू मिंस जमीन जमीन का दान जर्नालिस ने पूछा कि ये बात आपके मन में कैसे आई कि ऐसा कोई आंदोलन या प्रवुर्ति शुरू की जाए बुदान की कैसे आपने ये तय किया उनका जवाब बहुत अच्छा था उन्होंने कहा ये आज की बात नहीं है हम जब छोटे थे तो हमारे घर में रुक्ष लगे हुए थे उसमें एक फणस जिसको हम बोलते हैं I am not sure about the कठल okay jet fruit it is there in Kerala okay a big fruit yeah वो उनका एक बड़ा सा रुक्ष था और सभी बच्चे देखते थे के उनके उपर फूट अभी आ रहे हैं एक के बाद आ रहे हैं तो रोज उटके बच्चे पहले बगीचे में जाते थे और देखते थे कि वो बड़ा हो गया खाने के लायक हो गया क्योंकि पगेगा तो हमारे पास आएगा ओल वेर वेटिंग एक दफ़ा ऐसा हुआ कि विनोबा जिसको मा विन्या खेती थी उसने कहा विन्या देखो वो फूट तो अभी पक गया है तो उसने बोला कि मा उतार के हम सब खा जाएं उसने बोला नहीं ऐसा नहीं करते तुम करो कि तुमें देव बनना है या राक्षस बनना है ये माता जी का प्रशन था कैसे मा अपने बच्चे के साथ संसकार या मुल्यक के लिए पेश आ सकती है उनका ये उदार है तो बच्चों ने पूछा ये फॉल खाने की बात में देव राक्षस कहां से आ गए है फॉल दे देव या राक्षस तो विन्या ने प्रशन किया कि देव क्या होते है राक्षस क्या होते है वो पहले बताओ बात में हम तो ही करेंगे उन्हों ने कहा आपको मलूम नहीं तो भाई ने बोला कि जो स्वर्ग में रहते हैं वो देव होते हैं और जो नर्क में रहते हैं वो र यहां जो रहते हैं वो ही देव है और यहां जो रहते हैं वो ही राक्षस है तो विनो भाजी ने प्रशन किया ऐसा कैसे हो सकता है एक पृत्वी पे दोनों कैसे रह सकते हैं उन्होंने बताया कि जो अपने में से किसी को देना पसंद करता है वो देव बन के रहता है और जो अ संद करेंगे तो देव बनना है तो उपर से जो फल नीचे आएगा वो पहले बांटा जाएगा ओल अगरिट तो देट पॉइंट बिकॉस दे कंविन्सिंग मेटर वोज अल्रेडी कंवेट बाइड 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 लेंगे पांच बाइड लेंगे लेकिन जैसे फल नीचे उत्रा छोटी छोटी कटोरी लगी और उनकी माता जी ने छोटी छोटी पेशियां चार पांच कटोरी में रखी जैसे उठाया ऐसा है वो लग ठहरो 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 बाइड का मिनिग क्या है हम खाले वो बाइड ना तो नहीं है ये जो वुरुक्ष है वो पडोस वाले ने भी देखा है ये बगल वाले नहीं भी देखा है तो बेतर वो होगा कि कटोरी लेके पहले पड़ोस में जाओ और वहाँ जाके देखे आओ बाद में तुम्हारे लिए खाने का होगा विनोबा जी ने जर्नालिस को कहा कि देते देव अने राखेते राक्षस ये मिनिंग जो मैंने पहले से मेरी मां से जाना था उसमें से मेरे को विचार आया कि जो आपके लिए नहीं है वो किसी को दे देना चाहिए उसमें से मैंने विचार रखा कि आपकी परवरिश के लिए जितनी जमीन है वो रखो बाकी निदान करो तो लोगों ने ये समझ लिया कि ये तो बूरी बात नहीं है और भुदान करना सुरू कर दिया 48 लेक एकर जमीन इसी परवरिश से आई जो मा ने डेव और राक्षस के बीज की जो डिफरेंस था वो क्लियर कया था बचपल में मैं आगे बहुत कहना नहीं चाहूँगा क्योंकि बहुत सी बाते हैं लेकिन दो टीन बाते जो बापू बता रहे हैं समीत तसनेह और समय ये तीन बाते वो पूरा समय हमारे बच्चों के लिए हम यदी नहीं निकाल पाएंगे तो बाहर के जो वाइरस है यदी आप आपके बच्चों को विज्ञान नहीं समझा पाओगे तो वो विकृती तुरंत समझ पाएंगे that's why it is our responsibility to convince them what is the science of the matter science means what is the religion of the matter religion means वो matter कैसे बना है किसने बनाया है अस्तित्वत का उसमें क्या रोल है ये नहीं टै कर पाओगे तो जैसे चाइना में हुआ वो ही हो जाएगा जो नहीं खाया जाता वो नहीं खाना चाहिए जो खाया जाए वो ही खाना चाहिए ये बातें हमें बच्पन से सिखानी चाहिए अभी माएं बहुत लाड़ से बोलती है कि मेरा बच्चा तो पनीर के बिना कुछ खाता ही नहीं है इतना एडवांस हो गया है वो एडवांस नहीं हुआ है आप पीछे चल रहे हैं क्योंकि उनको समझना चाहिए कि भिंडी भी खाने की आइटेम है और भाजी भी खाने की आइटेम है चितना ग्रीन खाओगे उतना अपनी दृष्टी अच्छी बनाओगे यह कहेगा कौन बाहरवाला कोई कहेगा आर यू वेटिंग फॉर अदर्स तो टीच यूर चाइल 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 इस यूर्स वह आपका बच्छा है एक दफा विनोबा जी के पिताश्री आये वह बर्वादर आते थे तो वह अपने साथ दिवाली की मिठाई लेके आये हर दफा आते थे और उन्होंने आके एक बॉक्स खोल के दिया कि ये दिवाली की मिठाई है बच्चे दोडे बॉक्स खोला तो उसमें से मिठाई निकली बच्चे की परवरिस ऐसी थी कि बच्चे बॉक्स लेके मां के पास गये कि मां देखो ये पिताजी मिठाई लेके आये और माने अंदर से रेप खोल के दिया ये बाल रामायन है ये बाल महाबारत है और ये बाल बगवत किता है आप तीनों के लिए दिवाली की इससे बड़ी मिठाई कौन हो सकती है विनोबा जी ने लिखा है ये तीन का नाम मैंने पहली दफ़ा दिवाली की मिठाई के तोर पे जब अपने पास लिया तब पूरी जिंदगी में उनके साथ जीता रहा मैं विनोबा जी को आधार इसलिए रह रहा हूं कि उनकी सवासोवी जन्मसताब्दी चल रही है 125th birth anniversary is going on of विनोबा भावे and I know that Bapu is very well worried about it मेरे को मालूम ये सब बाते Bapu को मालूम है वेसे भी सब कुछ Bapu को तो मालूम ही है लेकिन हम छोटे बच्चे इसलिए हैं कि हमको भी अच्छा लगता है जब कोई वडिल के पास उनकी जानी पेचानी बात हम हमारी बाशा में रखे इसलिए मैंने रखा है एक छोटा सा सुत्र कहके मैं मेरा काम पूरा करूँगा और वो सुत्र हमारे लिए बहुत ही आधारबुत है उनको जब पुछा गया कि आप इतना सब घुमते हो 72,000 किलो मीटर से आप चले हो 13 साल चलते रहे तो क्या पाया आप कैसे घुमें उनका जवाब था हमें घुमाने वाली चीज न ग्यान है न हमारा त्याग है और न हमारा फकिरी बाना है हमें घुमाने वाली चीज तो रहम हमदर्दी और करूणा है ये रहम हमदर्दी और करूणा वो ही हमारा सत्य प्रेम और करूणा Thank you very much झाल झाल